यह सेल्स को बढ़ाने का सेक्रेट फॉर्मुला क्या है। आज के इस वीडियो में हम डेटलेगे पसे के सब्झे के बारे में। जिनको इंप्रिम्टिशन करने से आप अपने बिजसे के अंदर पर बढ़ा सकते हैं तो मेरे साथ इस वीजियो में अंतर बनाने ही है, हर एक फॉर्मूला को सीख कर समझ कर अपने बिजनस के अंदर इंप्रिमेंटिशन करके अपने बिजनस को अप में लेके जाने के लिए, उपर लेके जाने के लिए, तो आई ये शिरू करते हैं, मैं माधवीता स्वागत में ये तो आपको इस वीडियो में, आप चाहे कोई भी प्रॉडक्ति ए सर्विसेस की बिजनस करते हैं, तो आपके बिजनस के अंदर आपका सेल्स जितना ज़ादा होगा, उतना ही आपके बिजनस के अंदर कैश ख्लौ होगा, एक्छली, सेल्स के पासूर्स होता है, और कैश जब आपके बिजनस के अदर सेल्स जादा होगा और आपके बिजनस के अंदर repeat sales जादा होगा repeat customer जब आपके पास बार-बार purchasing करेंगे, re-purchase होगा तभी आपके business को आप accurate business model पोल सकते हैं इस वीडियो में हम कुछ पॉर्मूला के बार में डिटेल्स पे बिस्टार में बात करेंगे एक एक करके तो हमारा फर्स्ट सेल्स टेपनिक है बैंट सेल्स टेपनिक B, A and G बैंट का फुल फॉर्म है B for budget, A for authority, N for need and T for timeline Band का मकसर नेही होता है कि यही पता लगाना है कि आप कस्तमर को अपरोच कर रहे हैं तो उसमें आपको चार बात का आपको ध्यान रखना पहुंछ जरू है आपके customer की budget है या नहीं है, आपके product के services को खरीदने की, अगर उसके पस budget नहीं होगा, तो वो आपके product के services को effort नहीं कर पाएगा, Secondly आपको यह check करना है कि क्या आपके targeted customer के पास वो authority है कि वो आपके product के services को खरीद सके, सबंसम्ध और थार्ड़ी आपको यह चेक करना है कि आपके customer की need है या नहीं है अगर प्यसी customer की need नहीं है आपके Product or services को करीदे की Quindi唐 राजली पसमाथ फोर्थ पॉइंट्स छोब को चेक करना है वह बहुत important है यह वह point है जहाँ है आपकोfishUST ब्राइट Alak के opposite वो भी जानना बहुत जरूरी है इन चार बातों का अगर आप थ्यान रखेंगे तो आप अपने तार्गेटेड कस्टमर को अच्छे से आइजेंटिफाइड कर सकते कि कौन से कस्टमर आप के लिए है और किसको आपको जाधा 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 नर्चर करना है जाधा जा लंगा अपकर सकते हैं और अपकर जाधा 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 थाइंवा लूट सकते हैं डिया सकते हैं, Second Technique है Community Partnership, Baliyah Community, Jane Community, Doctors, Teachers, Businessmen, Woman, Cast, Religion, Profession, यह सारे अलग-अलग Community है, अगर आप किसी भी Particular Community कि साथ partnership करके business करते हैं, तो आपका brand रातो रात एक बड़ा brand में convert हो सकता है, बहुत इजली और बहुत अच्छे तरीके से आप अपने brand की position कर सकते हैं, बड़े-बड़े ब्रैंट like, Zometo, Apple ऐसे ब्रैंट जो बड़े-ब्रैंट्स है और उनकी अच्छी-पैसी positioning है मार्केट के अदर वो भी आज के दौर में पार्टनर्शिप कर रहे हैं कमेनिटी के साथ वो अपने ब्रेंड को और साथ लोगों के साथ चुड़ रहे हैं अब चाहते हैं हम अपने अगले टेक्निक में हमारा थर्ड टेक्निक है B2B मेर्टिक टेक्निक मेर्टिक M-E-W-D-I-C मेर्टिक का मीगिंग है मतलब है मेर्टिक्स, इकोनोमिक वायर, इसीशन क्राइटरिया और डिसीशन प्रॉसस यह टेक्निक यह फॉर्मुला उन बिजनस के रहे फिड़ बैटता है जो बिजनस B2B मेरे बिजनस करते हैं बिजनस टू बिजनस देल करते हैं कोई भी कामपिनी को अगर आप अपने प्रोड़ॉक्त के सपूस को बेचने जा है बलग में बेचने जा रहे वहां पे भी आपको चार चाचज़ों का ध्यान त्यत्यान अखना बहुत जरूरी है matrix का मतलब यही है कि आपका particular product and service बेजने से आपको कितने रुपे का, कितना आपको economic उचाल मिलेगा, आपको कितने रुपे का फायरा होगा matrix का मतलब है numbers check करना, numbers में, figures में check करना कि कैसे आपको profit होगा दूसरा चीज़ आपको कोई भी company को आपका product and service बेजने चाले तो वो check करना है कि उस particular product and services को जो company खरीद रहा है वहाँ पर आपके economic बयार कौन है, कौन उस product and services के लिए invest कर रहा है थर्ड ये चीज़ चेक करना है कि decision criteria कैसे लिया जाता है decisions कैसे लिया जाता है कि vendors को कैसे vendors को चूस करना है कैसे लिया होगे, उन criteria को आप fulfill कर पाएगे या नहीं कर पाएगे इन चीज़ों को भी आपको ध्यान देना चाहिए और फूर्थ चीज आपको ध्यान देना है वो है decision process, decision process का मतब है आपको as a vendor चूज कर लिया गया कोई भी company के अदर आपके product and services की supply के लिए, उसके बार आपकी on-board क्या processing होगी, एक vendor की on-board process क्या होगा उसको भी आपको ध्यान देना चाहिए, कि उनकी processing में आप काम कर पाएंग आप में एक बहुत जबर्दस technique है, यह technique बहुत सारे companies आज के दौर में अपने business के अंदर इस model को आज़मा रहे है, इस technique में चार लोग होते है, idea man, people man, action man and process man, idea man नई-नी चीज़े सोचता है, implementation में, creativity में काम करता है, नई-नी चीज़ों को implementation करता है, नई-नी ideas को business के अदर implementation कर करता है, वहीं पर people man relationship build करता है, customer के साथ, audience के साथ, लोगों के साथ, जो भी customer इन प्रड़क के service को खरीदते हैं, उनके साथ एक relationship build करने में people man काम करता है, action man बहुत फुर्टिला होता है, और वो चीज़ों को speed में करता है, process man, data maintaining में और system work में ज्यादा से ज़दा अपना time contribution क करता है, MLM के अंदर action man plus idea man चलता है, action man plus people man चलता है, idea man plus people man चलता है, but MLM के अंदर कभी प्रॉसस man का, only process man का कोई काम नहीं है, only process man MLM के अंदर किसी काम का नहीं है, MLM के अंदर calls, meetings, seminars, repurchasing में बहुत जादा काम करना पदता है, बहुत जादा effort देना पडता है, और MLM के अगर आप इन सब के लिए तो आप आपने बिसनेस मॉडल को एक बिसनेस में अपका बिसनेस करते हैं। तो वह profitable होगा, क्योंकि अगर आपको लोगों के साथ जोड़ने में रुची हैं, तभी आप अपने टीम को भी उनके साथ जोड़ने में ज्याते साथ कुश्टकर के साथ टोमेन कीड़ करके, उनको अपने बिस्नस के अदर जोड़ने में आकर प्रोड़क्त के सविस्स को आपका बिस्नस म cater值 रूप में सोचें तभी हो वो बिस्नस के अंदर सुझते सेर्स जजनरी खर सकते, अगर आपके पास नत वरक है है MlM के अंदर डाएक सेर्स के अंदर Aa के अंदर और वो नेट्रक में लें सकते हैं एक बात हमेशा याद रहे हैं तो एक Ф और के पareं तो अपने बिसनेस को अगर आप अगला काम है जो आपकी सेल्स की काम है तो अपने आप हो जाएगा उस पर आपको जादा एफोर्ट लगाने की कुशिश नहीं करने दे चलेगा तो आज की इस वीडियो में हमने चार सेल्स फॉर्मुला के बारे में डिस्कुशन किया जिसको अगर आप अपने बिसनेस के अंदर इंप्रिमेंटेशन करते हैं तो आपका बिसनेस चार चांत लग चाएगा आपका बिसनेस आगे बढ़ने से कोई नहीं रोग सकता आपकी ब करना आज से ही शुरू कर दीजिये तो आगे प्सक्राइब को यह पर किसे हो और हैं अगे और आपके तक पसंत आया है और आपको चाहिए तो इस वीडियो का अपने आप्रोफिसमा चाहता सब शेयर करें तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक लिए सीखते रहें आगे बढ़ते रहें थिन्यपा